दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश, मैं हूं Devesh. दोस्तों अभी दो तीन दिन पहले की बात है, भारतीय विदेश मंत्री ने जो है पिघला हुआ लोहा भर दिया था पश्चिमी देशों के कान में। उन्होंने कहा था कि आप हमसे कहते हो रूस के खिलाफ ये करो वो मत करो, लेकिन भैया जी आप ये मूलभूत समस्या नहीं समझ रहे हो कि हमारी रूस पर निर्भरता है और रूस पर जो हमारी निर्भरता है उसको पैदा करने का दोष भी पश्चिमी देशों के सर पे जाता है, क्योंकि इन देशों ने मौका पड़ने पर भारत को हथियार नहीं दिए। इतना बड़ा देश है, दुश्मनों से भरा पड़ोस है, तो हमें हथियारों की जरूरत पड़ी, रूस ने दिए, हमने लिए। और रूस पर जो हमारी निर्भरता है उसको डेवलप होने में कई दशक लग गए, वो कोई चुटकी बजा के दूर नहीं होगी। यदि रूस के ऊपर भारत की निर्भरता को खत्म किया जाना है तो आपने हमें हथियार देने होंगे, लंबे समय तक देने होंगे, जिसके बाद आप उम्मीद कर सकते हो कि भारत जो है स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी का इस्तेमाल करे और गलत को गलत और सही को सही कहने की स्थिति में आए। कुल मिला के भारत की है जो मांग थी उसको फाइनली मान लिया है जापान ने। जापान भले ही है पूर्वी देश, लेकिन वो पश्चिमी देशों के गुट में शामिल रहता है। तो जापान के जो जंगी जहाज हैं उसमें एक विशेष प्रकार का यूनिकॉर्न एंटेना सिस्टम लगता है। तो दोस्तों ये जो यूनिकॉर्न सिस्टम है उसको लेकर जापान ने लिया है एक पॉजिटिव निर्णय भारत के दृष्टिकोण से। उसकी चर्चा करने के पहले दोस्तों आपकी सेवा में हम रोजाना वीडियो पब्लिश करते हैं, हमारे ताजा वीडियो आप तक तुरंत पहुंच सके, उन्हें देखने के लिए आप बस Analysis By Devesh यूट्यूब पर लिखकर बोलकर टाइप करके हमारे वीडियो सर्च कर लीजिएगा, आपको तुरंत मिल जाएंगे। तो दोस्तों इस यूनिकॉर्न सिस्टम की खासियत को समझने के लिए हमें देखना होगा, पुराने जो जंगी जहाज होते थे उनके ऊपर कई सारे एंटेना लगाए जाते हैं, वो जरूरी हैं क्योंकि जंगी जहाज को कई सारे सिस्टम के साथ कम्युनिकेट करना पड़ता है, संचार करना पड़ता है। अब ये जो एंटीना लगे हुए हैं इनसे होती थी रिफ्लेक्ट रेडियो वेव। परिणाम स्वरूप इन एंटीना के कारण पूरा का पूरा जंगी जहाज दुश्मन की नजर में आ जाता था, उनका रडार सिस्टम पकड़ लेता था, दुश्मन को जानकारी हो जाती थी तो वो तैयारी पहले से कर लेते थे। तो जापानियों ने दिमाग दौड़ाया, उन्होंने भैया यूनिकॉर्न मतलब घोड़े के सींग से प्रेरणा ली और सभी एंटेना को यूनिकॉर्न सींग में फंसा दिया। उससे भैया जो जंगी जहाज है वो दुश्मन के रडार में पकड़ में नहीं आता, दुश्मन को कानों कान खबर नहीं होती और जंगी जहाज उसकी कनपटी पर पहुंच जाता है। तो ये जो यूनिकॉर्न सिस्टम है अत्याधुनिक है और जापान ने जो latest जंगी जहाज बनाए हुए हैं उन पर ये यूनिकॉर्न सिस्टम लगा हुआ है। तो वही यूनिकॉर्न सिस्टम जो कि जहाज की क्षमता को कई गुना बढ़ा देता है, वो जापान दे रहा है भारत को। अगर ये सिस्टम भारतीय जंगी जहाजों पर लग गया तो भैया हमें रूस से क्या जरूरत है एंटेना खरीदने की।
साथ में भारतीय जंगी जहाज जो है मजबूत बन जाएंगे, चीन पता नहीं लगा पाएगा, हम जो है साउथ चाइना सी में भी घूम के आ सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ हमें थोड़ी सी तकलीफ है। भारत और जापान के बीच में एग्रीमेंट हुआ था 2015 में कि डिफेंस इक्विपमेंट जापान भारत को दे सकता है, लेकिन भाई साहब सात साल लग गए जापान को पहला डिफेंस इक्विपमेंट देने में। भैया जी जमाना बहुत तेज हो गया है, आप ऐसे धीमे गति से डिसीजन लोगे वो भी रूस यूक्रेन युद्ध की पृष्ठभूमि में, तो कैसे काम चलेगा। रही बात यह कि आपकी सेल्फ डिफेंस की मानसिकता है, तो भाई साहब भारत का तो इतिहास देख लीजिए, हमने कभी किसी पर हमला नहीं किया, हमने उस पॉलिसी का दुष्परिणाम भुगता है, फिर भी हमने अपनी पॉलिसी नहीं बदली, आज भी हम किसी पर हमला नहीं करते। इसलिए भैया जापान भले ही अपने हथियारों का इस्तेमाल अटैक करने के लिए कर ले, भारत ना करे। भैया जी ना हमारे पूर्वजों ने हमें सिखाया है और ना हमारी प्रकृति है ऐसी। अब दोस्तों इस पूरे बैकग्राउंड में आपके लिए महत्वपूर्ण बात यह है कि आप जो है अधिकांश निवेशकों के साथ हो सकता है इस उम्मीद में बैठे हों कि साहब शेयर्स के दाम बढ़ेंगे तो आपको प्रॉफिट होगा, लेकिन भाई साहब ये सच्चाई है कड़वी कि बीच-बीच में गिरावटें आएंगी शेयर मार्केट में, और जब गिरावट आती है तो पैसा नहीं बढ़ता, ब्लड प्रेशर बढ़ता है। लेकिन यदि ब्लड प्रेशर की जगह आपको मुनाफा बढ़ाना है तो आपको सीखनी होगी आचार्य चाणक्य की हेजिंग स्ट्रेटजीज। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है लिंक, उस पर क्लिक करके आप आत्मनिर्भर फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस कोर्स जितने जल्दी ज्वाइन करेंगे उतने ज्यादा फायदे में रहेंगे। धन्यवाद। जय श्री राम।